सो फ्रेंड्स, जैसे कि आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, काफ़ी तेज़ बारिश हो रही है, देख सकते हैं आप, बहुत ही तेज़ बारिश हो रही है। तो आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि हमारे घर के अंदर चार एसियाँ हैं और बहुत सारे अप्लाइंसेस है, जैसे कि तीन फ्रीज़र है और आठ से दस फ़ैन है और बहुत सारी लाइटें, वॉशिंग मशीन वगैरह, हर बहुत सारे अप्लाइंसेस है हमारे घर में। तो हमारे घर में एक फेज़ से सारा कुछ लोड चला सकते हैं, जैसे कि हमारे पास 3 फेज़ मीटर लगा हुआ है हमारे घर के अंदर, लेकिन हम चलाना चाहते हैं सिंगल फेज़ से। और काफ़ी लोगों के दिमाग में कंफ्यूजन होगा कि, कि हम एक फेज़ से इतना सारा लोड चला सकते हैं या नहीं। तो इस वीडियो में आप बने रहें और एंड तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों। और हमारे Instagram ID को फॉलो नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाकर के आप हमारे Instagram ID को भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं क्या सिंगल फेज़ के अंदर हमारे जितने भी लोड्स हैं वो सब चल पाएंगे। तो आप सुन सकते हैं आवाज़ बारिश की, बहुत तगड़ी बारिश हो रही है यहाँ पर, देख सकते हैं। सो, ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं कि एक एसी को मैंने चालू कर दिया है, दूसरे रूम की दूसरी एसी को भी मैंने चालू कर दिया है, तीसरे रूम की तीसरी एसी को भी मैंने चालू कर दिया है, जो कि आपके सामने देख सकते हैं। सोलह सोलह डिग्री टेम्परेचर पर हम यहाँ पर रखेंगे और इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा गाइस। तो यहाँ पर चौथी एसी को भी मैंने यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से वर्क करवा दिया है और यहाँ पर चारों एसीओ के चारों स्टेबलाइज़र आप देख सकते हैं। तो चारों स्टेबलाइज़र भी ऑन है और यहाँ पर मैं वायरिंग दिखा दूँ तो एक दो तीन चार वायरिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। गाइस मैं जुगाड़ू हूँ तो इस तरीके की वायरिंग देखकर आप घबराना मत, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर एक एक वायरिंग की अगर मैं टेस्टिंग करता हूँ तो यहाँ पर एक वायर की जो टेस्टिंग है वो साढ़े सात एम्पियर एक एसी ले रही है, लगभग साढ़े सात एम्पियर एक एसी में चल रहा है। और दूसरे वायर में भी हम टेस्ट करते हैं तो दूसरे वायर की अगर बात कर लें तो साढ़े सात एम्पियर इसमें भी आ रहा है। और तीसरी एसी की अगर मैं बात कर लूँ तो तीसरी एसी के वायर में भी आपको साढ़े सात एम्पियर देखने को मिलेंगे, यानी कि डेढ़ टन की एसी हमारे घरों में लगाई गई है। और ये तीसरी एसी, चौथी एसी है गाइस। तो चौथी एसी के अंदर हम देख सकते हैं कि 10 एम्पियर यहाँ पर देखने को मिल रहा है, क्योंकि वो ओल्ड एसी बहुत पुरानी एसी है, जैसे कि मैंने आपको लास्ट में दिखाया था चौथे नंबर की। तो अब सारे मिला करके एक साथ हम एम्पियर चेक करने वाले हैं, क्योंकि इन सभी में फेज दौड़ रहा है तो सभी को एक साथ टेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सारे को एक साथ मैं टेस्ट करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं कि 31 से 32 यानी कि 32 एम्पियर यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं सभी एसीओ के, चारों एसीओ के। तो 32 एम्पियर अभी यहाँ पर हमारे को देखने को मिल रहा है, रनिंग हो रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक वायर है जो कि हमारे हाउस का है, ये घर का लोड है। तो इस पर अभी पानी की मोटर वगैरह सब चल रही हैं, वॉशिंग मशीन वगैरह सब चल रही हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं 16 एम्पियर है।
और यहाँ पर आपके भाई के छोटे मोटे जुगाड़ हैं जो कि हम इसको चेंज करने वाले हैं और इसे चेंज करेंगे और बहुत ही अच्छा बोर्ड बनाएंगे और हम आपको वीडियो भी बना करके दिखा देंगे। बहुत ही खूबसूरत बोर्ड बनाने वाले हैं हम। तो यहाँ पर तीनों फेज़ को मैंने एक जगह कर दिया, यानी कि तीनों लाइनों को मैंने एक जगह कर दिया। जैसे कि यहाँ पर फ्यूज़ देख रहे हैं, तीनों फेज़ से चल रहा था अभी, और मैंने इसको काट कूट के यहाँ पर ज्वाइंट करके एक फेज़ में कन्वर्ट कर दिया है, सिर्फ आप लोगों के लिए गाइस, आपको दिखाने के लिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने कम्प्लीटली सिंगल फेज़ में कन्वर्ट कर दिया है और आप देख सकते हैं न्यूट्रल के ऊपर जो लोड है वो आपको देखने को मिलेगा 40 एम्पियर के अप्रोक्सिस। देखिएगा इस यहाँ पर 40 एम्पियर के आसपास हमें देखने को मिल रहा है, जो कि लोड काफ़ी ज़्यादा है और पूरे घर के अंदर चल रहा है, यानी कि इसके अंदर हीटअप भी हो सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फेज़ के अंदर भी मैंने चेक किया तो वही सेम होगा, क्योंकि न्यूट्रल और फेज़ दोनों में सेम ही होता है एम्पियर्स, जो कि 40 एम्पियर के अराउंडली आता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे हैरतमंद की बात यह है कि इतना लोड चलने के बाद भी आप देख सकते हैं कि 224 वोल्टेज आपको देखने को मिल रहे हैं, जो कि लोग तरसते हैं इस तरह के वोल्टेज को। देखिएगा इस यहाँ पर स्टेबलाइज़र लगाने के बाद भी इतना वोल्टेज नहीं आता है, बहुत लोग तरसते हैं इतना लोड चलाने के बाद भी इतना एम्पियर आ रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एसियाँ वगैरह सब लोड चालू है, 40 एम्पियर के लगभग 36 से 40 एम्पियर यहाँ पर लोड चल रहा है और 225 वोल्टेज हमें आउटपुट देखने को मिल रहा है। बहुत ही अच्छा वोल्टेज हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है गाइस, जिससे लोग बहुत ही अच्छे तरीके से पता है आप सभी को जो इलेक्ट्रिशियन है कि 224 वोल्टेज कितना अच्छा होता है हमारे घर के अप्लायंसेस के लिए। तो आपको यहाँ पर चेन मार्क छोटा मोटा दिखा देता हूँ आपके भाई का, आपके भाई के हाथ की यहाँ पर पूरी फिटिंग है और यहाँ पर 2016 की फिटिंग है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको दिखाना है कि वोल्टेजेस स्टेबलाइज़र के अंदर भी देखिए, ये 224 वोल्टेज आउटपुट, 224 वोल्टेज इनपुट, यानी कि हमारा स्टेबलाइज़र बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है गाइस। यहाँ पर देख सकते हैं, यानी कि जो वोल्टेज आ रहा है वही आउटपुट, इनपुट आ रहा है वही आउटपुट कर रहा है। 224 वोल्टेज यहाँ पर भी देख रहे हैं, 224 वोल्टेज हमें यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर एक एसी तो ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगी, जैसे कि आप देख सकते हैं कि 32 एम्पियर का 27 एम्पियर हो गया, एक एसी ऑटोमेटिकली बंद हो गई है, तो 26 एम्पियर बन चुके हैं। तो मैं यहाँ पर दूसरी एसी को भी बंद करूँगा, तो दूसरी एसी को मैंने यहाँ पर बंद किया तो आप देख सकते हैं 18 एम्पियर के अप्रोक्सिस यहाँ पर देखने को मिल रहा है। मैं तीसरी एसी को भी बंद करूँगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लगभग 8 से साढ़े सात एम्पियर के अप्रोक्सिस यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जो कि हमने एक और एसी को बंद किया। और चौथी एसी को भी मैं बंद करता हूँ तो यहाँ पर जो एम्पियर आप देखेंगे तो बिल्कुल ज़ीरो हो जाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप गाइस कि बिल्कुल ज़ीरो हो चुके हैं। और जो एक स्टेबलाइज़र हमारा चल रहा है तो उसका आप लोड देख सकते ज़ीरो ज़ीरो पॉइंट टू यहाँ पर स्टेबलाइज़र का परमानेंटली लोड चल रहा है, ठीक है गाइस।
सो फ्रेंड्स, आपने देखा कि मैंने किस तरीके से यहाँ पर आपको टेस्टिंग करके दिखाया। तो बेसिकली ये पॉसिबल कैसे हुआ, आपके दिमाग में यही सवाल हो रहा होगा कि एक फेज से भला चार एसी और अदर घर का लोड जैसे कि आपके सामने 40 से 50 एम्पियर के आसपास एक फेज़ के अंदर हुआ था। तो बेसिकली यहाँ पर क्या हुआ था गाइस, इसका रीज़न यहाँ पर देखने को हमें ये मिला है कि हमारे जो यहाँ पर अंडरग्राउंड केबल है वहाँ बिल्कुल ज़मीन के थ्रू हमारे अंडरग्राउंड केबल मोटी मोटी केबल्स डाली गई है, जिसकी वजह से क्या है कि लाइन लॉसेस बिल्कुल भी नहीं होता है। दूसरी बात, हमारा ट्रांसफार्मर बहुत ही ज़्यादा नज़दीक है तो इसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। तीसरी बात यह है कि हमने जो मेरे घर के अंदर मैंने जो केबल लगाई है वो 16 एम mm की कॉपर केबल है, जो कि मीटर से लेकर के हमारे घर के अंदर तक आ रही है। वो 16 एम mm की केबल है कॉपर वाली, ठीक है। तो उससे भी हमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिल जाता है। लेकिन सबसे मेन बात यह है कि अंडरग्राउंड केबल होने की वजह से और ट्रांसफार्मर नज़दीक होने की वजह से ये हमें चीज़ पॉसिबल देखने को मिली और इतनी सारी एसियाँ चली तब भी हमें इतना सारा वोल्टेज देखने को मिला। तो यानी कि जो 240, 220 से 230 वोल्टेज आपको मिनिमम देखने को मिलते हैं, तो इतना लोड चलाने के बाद भी आपको 230 से 220 आराम से वोल्टेज देखने को मिल रहे थे, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यानी कि अगर मैं यहाँ पर स्टेबलाइज़र वगैरह नहीं लगाऊंगा तब भी हमारी एसियाँ बहुत अच्छी तरीके से वर्क करेगी, क्योंकि हमारे स्टेबलाइज़र जो हैं वो बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहे थे, क्योंकि जैसे ही 200 वोल्टेज से नीचे वोल्टेज आते हैं तब जाके वो स्टेबलाइज़र वर्क करते हैं। तो आपने देखा कि किस तरीके से एक सिंगल फेज से हम इतना सारा लोड चला सकते हैं। लेकिन चलिए दोस्तों, बाय बाय। अगर Instagram ID को फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिए। बाय बाय दोस्तों।